Solan जिला में बीती रात्रि से हो रही लगातार बारिश ने कहर बरपाना आरंभ कर दिया है। अर्की उपमंडल में वीरवार रात्रि से लगातार हो रही बारिश के कारण ग्राम पंचायत बखालग के ग्राम मोहल में पहाड़ी से विशालकाय चट्टान गिरने से दो भाइयों के मकान के कुछ हिस्से और फसल को भारी नुकसान पहुँचा है।
प्रदेश भर में पिछले दो दिनों से हो रही लगातार बारिश ने अपना कहर बरपाया है। जगह जगह पर भूस्खलन होने से काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। जिला Solan के अर्की उपमंडल की बखालग पंचायत के मोहल गाँव में भी एक विशालकाय चट्टान गिरने से एक मकान को काफी नुकसान पहुँचा है। बखालग गाँव के निवासी गोपाल चंद और किशन सिंह ने बताया कि एक भारी भरकम पत्थर और मलबा उनके मकान के साथ बने शौचालय पर गिर गया। शौचालय के साथ बनाया गया एक शेड भी क्षतिग्रस्त हुआ है। वहीं चट्टान से उनके घर की बिल्डिंग को भी नुकसान होने की संभावना है। गनीमत ये रही कि किसी भी प्रकार का जानी नुकसान नहीं हुआ। जिस समय पहाड़ी से विशालकाय चट्टान गिरी तो उस समय मकान के साथ बनी गौशाला के बाहर गाय बांधी हुई थी, लेकिन किसी तरह का नुकसान नहीं पहुँचा। उन्होंने बताया कि हादसे से करीब एक लाख रुपए का नुकसान हुआ है। हादसे की जानकारी मिलते ही पंचायत प्रधान कृपाराम मौके पर पहुँचे और स्थिति का जायजा लिया।
के ऊपर बहुत बड़ा स्लाइड, बहुत बड़े बड़े पत्थर ऊपर से आ, आ गए हैं और मेरी जो दो लेटरिन है वो भी ख़त्म हो चुकी है। साथ में मवेशी खाना है, उसके लिए भी बहुत खतरा है। और प्रशासन से मेरा निवेदन है कि जल्दी से जल्दी आकर के हमारा यहाँ मौका देखा जाए और हमारा कुछ ना कुछ इंतजाम किया।
मैं गाँव माहौल डाकखाना बखालग तहसील अर्की से रहने वाला हूँ। मेरी प्रशासन से गुजारिश है कि हमारा मकान के ऊपर बहुत बड़ी स्लाइड आ चुकी है, उसको मौका देखा जाए और प्रशासन से ही गुजारिश है भी हमारा कुछ इंतजाम किया जाए। मवेशी खाना और बाथरूम लेटरिन सब खत्म हो चुके हुए हैं।
City Channel के लिए अर्की से शहनाज भाटिया के साथ दयाराम कश्यप की रिपोर्ट।